स्वाइटी लड़ी विच उसी अगला पार्ट करन जा रहे हूं है बारवीं क्लास दिया एक निबंध है कारवीच ही गुरियाई जो की लिख्यों है प्रिंसिपल सायब जी दा कारवीच ही गुरियाई शबद नो समझानत पला में ताने गल हो समझानी है कि जिसना तुसी पह सो इस तरह ही जड़ी कारवीच ही गुरियाई कारवीच ही गद्धी रहे गुरु दी गद्धी जड़ी गुरु परंप्रा चाल दियो कारवदी विच रहे नहीं कि गुरु दा बेटा ही राजा गुरु दा बेटा ही गुरु फिर गुरु दा बेटा गुरु सो इस तरह ब अमरतास जी स्वेरेची दो श्नान कर धे सी, तो उनàyा जडी वümü सेवा करणी सी, पाणी रख्ना तॉलीय रख्ना सब उना ती बेटी बीबी पानी जी कर धेéta, ऑना धी बीबी पानी सी ध wonder जी न कर धेसन उस विचो खून काफी आ गया और गुरुमर्दास जिशनान करे से तो जो उनने नालिज देखिया कि खून जा रहे है तो उनने देखिया कि उनना दी बेटी ने अपना हाथ रख्या होया है उनना नू बचान कातर तो उनना दी सेवा पावना तो देखे बहुत खुश है बी बीबी पानी जी ने जड़ा वर्दान मंगया कि गुरु जी जड़ी गुरु गद्धी है गुरु गद्धी जड़ी चल दी आ रहे हो कार्दे वेची ही रहे क्योंकि पहले गुरु शिरी गुरु नानक देव जी होया है तो उननना ने आपने बेटे नो अग्गे गुरु अगए बनाया, इस साख्यानुसार वर्दान बंगया, कि गुरु गद्धी जड़ी हुन कार्थी कारविची रएगी, गुरु अमर्दास जीने क्या कि बंगरता है कि या लुकार्दी कार्थी रहनी कार्दी रेगा delivery, सो अग्य चलके गुरुआनों काफी दुखा मुश्कलादा सामना करना पया जेवी गुरु अर्चन देव जीनु श्री कुरु तेक भाधर जीनु गुरु गोबिन सिंग जीनु अपने जान बारी देश वास्ते परिवार वार्या पर इस जनम साखी विच ए नाल दो गल्ला ह कि अगर जे गुरु अमर्दास जी गुरु जी सान ने उच्चे गुरु संते कि उनाने अपनी बेटी को असरता वर्दान दित्ता हुएगा और बीबी पानी जी जो की बहुत ही उत्तम दर्जे दे बहुत ही वदिया सेवी का सन बहुत ही गुरु पामना गुरु परंपरा उसान चलन वाली इसरी संकी उनने अजेहा वर्दान मंगियो एगा जिस नाल पता है कि अग्गे चलके गुरुआनों कुछ मुश्चिप्ता दा सामना करना पैस सकता सी थे अचलन पता है कि अग्गे पता है कि अग्गे घुता पता है कि अग्जा पता है यहां से काफी दूर चल ले गए ते कहने ने कि तेन गुरु जड़े ने अपने बच्चा तो दूर रहे इस करके यह करने कि गुरु मर्यादा गुरु परमपरामा दा उनानु चंगी तरह जड़ा की वनानों ना दिविद्या नहीं मिल सकी शायद इस करके ओना अगे बेट जड़े की गुरु नहीं बांद सके खैर इस तो बाद विच गुरु अमरदास ची ने जिदो बीभी पानी जिन नों कहने दे कि अबर दान दे दिता तो उस तो बाद बीभी पानी जी दा जड़ा व्यासी जड़ा ओना दा शादी होई सी ओ पाई जेठा जी जड़े होया सी तो वो अगले गुरु फिर चोथे गुरु बने सन पर अंत विच फिर वी इस चनम साखी दा जड़ा विशलेशन करके एही नतीजा निकल दा है कि गुरु अमरदास जी उच गुरु सन और भीबी पानी जी बहुत उच दर्जे दी सेवी का सन बेटी सन गुरु प्राव गुरु मर्यादा देनू सार चलन वाली सन इसलिए उन्हा ने हो सकते है कि हो जा कोई वर्दान नहीं मंग्यो आएगा और ना ही गुरु जी ने ऐसा कोई वर्दान दित्त होएगा सो ए सी नी बंध कारवे जी ही गुर्याई चोटा जान नी बंध है चोटी जी जनमसाखी उसटा विशलेशन है उमीद कर रहे है तानू चंगी तरह समझ आगी होएगी कोछ इस दे तानू कोश्यन नाल करवा देनी है जिस्तरा की बेला क्वेश्चन ही आ जान दा है कि बीपानी जी खुद करते सन फिर तूसरा क्वश्चन है गुरु जी ने कारविच ही गुर्याई दा वर देन दे होए बीपानी जी नू की क्या सी गुरु गद्धी किसे दी जद्धी जायदाद नी उन्दी गुरु जड़ी गद्धी है किसी दी परस्नल प्रॉपर्टी न नहीं हुंदी है फिर अगला क्वश्चन आंद है कि प्रिंसिपल साहिब देन सार की जड़ा चौकी दा टुटा पाया सी जिस थल्ले बीबी पानी जी ने अपना पैर यहांत रख्या सी कि एंज हो सकते कि जड़ा कोई भी व्यक्ति श्नान कर रहें इस चौकी ते बैठके उन्हों पता ही ना लगगे कि पावा टुटा है या एक दम बैठ दे टूट गया है और किसी ने थल्ले हाथियां पैर रख है एंज नहीं हो सकता जे भी कोई वी व्यक्ति श्ना उस्ते बैठेगा अगर टुटा है पहला ता भी उन्हों पता लगजेगा और बैठे बैठे पता लग सकता है फिर है कि कारविच्छी गुरियाई निबंद दे अंत विच लेकक ने की सिटा कर देया एही सिटा कर देया कि गुरु नानक देवजी दी चलाई होई मर्यादा दा उलंगन नहीं किता ते गुरमर्दाशी ने बीबी पानी जीनू ऐसा कोई विवर्दान फिर अगला है कि पहले तेन गुरुआ देवसी पूतर गुरु गद्दी दे योग क्यों नहीं संञ न? क्योंकि पहले तेन गुरु जड़े से अपने बेटयाँ तो बच्चयां तो काफी लम्मे सामे दूर है जिसकर कर कि गुरुमत यहां गुरु मर्यादा गुरुम परम दो उसी पूरी त्वारा पूरा उस नूत्यान देके तुबारा करवान दी पूरी कोशिश करागी तानुपत